हेल्थ थता ब्यूटी से रिलेटिव वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब करें रियल ब्यूटी चैनल को और बैल आइकन को दबाएं ताकि मेरे बनाई हुए लेटिस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच पाएं एलो फ्रेंड्स आपका हमारी रियल ब्यूटी चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहले फ्रेंड्स यदि आपने हमारी चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो चलिए अब हम थोड़ा ऐसे जान लेते हैं सबसे पहले हमें इसके लिए चाहिए ऐलो वीरा जैल मैंने यहाँ पर पतन जली का ऐलो वीरा जैल लिया है आप और किसी कंपनी का भी ले सकती है और फिगारो ओयल फिगारो ओयल में जैतुन का तेर मिला हुआ होता है बिटामिन ए के कैपसूल जो मार्केट में इजली आपको मिल जाएंगे और नीबू का रस तो अब इसे जानते हैं कि कैसे बनाना है तो फ्रेंस इसके लिए सबसे पहले आधा चमच एलो वीरा जैल को ले लें प्रेंस आधा चमच से कमी रहे जादा ना रहे आधा चमच लेकर कटोरी में डाल लें ऐसे फिर इसमें फिगारो ओयल आधा चमच मिक्स कर दें प्रेंस एलो वीरा जैल चहरे के साथ-साथ बालों को मुलाईं चमकदार और सीधा रखता है और फिगारो ओयल में जैतुन का तेल पाया जाता है जिस में नैचरल रूप से बालों को सीधा और सुंदर बनाने में की छंता पाए जाती है अब इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लें अस्छे अच्छे से फेट लेना है ताकि दोनों इंग्रीडियंस अच्छे से मिक्स हो जाएं अब फ्रेंड्स इसमें हम आठ से दस बून नीवू का रस मिलाएंगे नीवू का रस बालों की चमक बढ़ाता है और बालों को सिल्की बनाता है फिर इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब यह अच्छे से मिक्स हो जाएगा फिर इसमें बिटामिन ए का एक कैपसूल काट करके इसका अंदर का भाग मिलाएंगे प्रेंट्स बिटामिन ए के कैपसूल बालों की ब्रद्धी में सहायक होते है इसमें मौजू सक्तिसाली एंटि आक्सिडेंट बालों को सीधा रखने में बहुत मदद करते हैं तो friends अब हमारा ये paste बन कर तयाद आब इस paste को बालों की जड़ों में मसाज करते हुए लगाना है और इसे कम से कम एक घंटे तक ऐसे ही लगा रहने देना है फिर बालों को धुल लेना है तो friends मैं आपको बताती हूँ किसे किस तरीके से लगाना है इसे उंगलियों की सहायता स आप थोड़ा ले लें और बालों की जड़ों में मलते हुए लगाए इस तरह से ऐसे उंगली में लेना है और बालों की जड़ों में ऐसे मसाज करते हुए लगाना है तो friends इस उपाय को आप हकते में कम से कम दो बार जरूर आजमाएं आप खुदी फर्क देखेंगे कि तो friends इस आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो please like share जरूर करें